यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जिस तरीके से coin market cap पर bun ecosystem को हम track कर सकते हैं क्या उस तरीके से coin market cap को किसी और website पर किसी और exchange पर track किया जा सकता है क्या इसके कोई record मिलते हैं आखिर वो कौन सी exchange है जहां पर आप one token को USDT के साथ trade करते हुए देख सकते हैं तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि coin market cap एक universal platform है जहां पर आप देख सकते हैं कि coin के साथ क्या activity चल रही है कौन सी exchange पर list है किस-किस pair के साथ उसमें trading की जाती है जैसे कि यहां पर हमें polygon uniswap यह information मिलती है तो देखिए coin market cap पर आप खुद अपना account बना कर trading नहीं कर सकते क्योंकि trading करने के लिए आपको चाहिए polygon जैसी exchange अगर हम बात करें यहां पर तो polygon scan.com करके exchange होती है या फिर अगर हम बात करें यहां पर Binance तो हमें Binance जैसी exchange चाहिएंगी trade करने के लिए और अगर हमें Binance जैसी exchange नहीं मिलती है या फिर Bajirex जैसी exchange नहीं मिलती है तो फिर trading करना difficult हो जाता है जैसे अगर आप trading से बिलकुल भी जुड़े हुए हैं तो आप देखते होंगे की trading view एक platform है जहां पर आप सभी trading pair को track कर सकते हैं लेकिन actual में आप trading view पर trade नहीं कर सकते हैं trade करने के लिए आपको अपने regional broker जैसे की इंडिया में kite हो गया यानि की जिरोधा एंजलवन आप stock इस तरीके के broker की मदद लेनी पड़ती है तो ठीक बैसे ही coin market cap एक platform है जहां से आप track कर सकते हैं चीजों को कि किस pair के साथ OES trade हो रहा है किस pair के साथ bitcoin trade हो रहा है और उसके बारे में वही सारी चीज़ा आप check कर सकते हैं जैसे अगर हम यहां पर जाएं और सबसे पहले देखें यहां bitcoin हमें देखने को मिलता है तो bitcoin पर क्लिक करते हैं और यहां पर हम इसकी कितनी exchanges हैं कितने यह cryptocurrency हैं कहां पर trade हो रहा है कितने pairs हैं क्या news है वो हमें एक universal simple single platform पर मिल जाती है जैसे मैं अगर यहां पर check करूं market तो यहां पर आप देख सकते हैं कि bitcoin की जो market है वह वाइनेंस पर है coinbase exchange पर है kraken, kucoin, bitthum, bitstamp, bitnex और इस तरीके से सभी pair हैं और bitcoins related यहां पर काफी सारे pages बने हुए हैं तो ठीक बैसे ही यह चीज हम जो polygon scan है उस पर coin market cap check करते हैं अब coin market cap किस exchange पर trade हो रहा है यानि कि आपको यह Binance जैसा interface आपको Binance जैसा interface किस platform पर मिलता है जहां पर वो trading terminal चलता हुआ दिखाई देगा तो उसी से related आज यहां पर information मिलेगी कि one coin यानि कि OES one token को किस trading terminal पर track किया जा सकता है किस trading terminal पर हम इसको trade होते हुए check कर सकते हैं तो चलिए मैं ज़्यादा suspense नहीं रखता और उस trading terminal का interface आपको दिखाता हूँ तो वो trading terminal है यह रहा आपके सामने जी को टर्मिनल तो यह spelling है इसकी GECKO यानि की जैको टर्मिनल इस टर्मिनल पर live trading होती रहती है this pool has been very low liquidity and price can differ generally तो यह रहा यहां पर देखिए मैं इस में पॉलिगन की जो trading होती है GECKO टर्मिनल पर वो live आप चेक कर सकते हैं OES की किस तरीके से यहां पर buying selling चल रही है और trading चल रही है तो यह देखिए GECKO टर्मिनल from coin GECKO और यहां पर polygon POS Uniswap version 3 और यहां पर आप चेक कर सकते हैं OES slash USDT यह trade हो रही है यहां पर liquidity pool आप चेक कर सकते हैं और यह pool hidden है यहां पर इसकी जो liquidity है वो low है क्योंकि अभी one coin सभी के लिए accessible नहीं है जहां पर आप trade कर सकते हैं one OES price जो है यहां पर 44.23 है अगर हम coin market cap पर चेक करें तो coin market cap पर यह 44 45.23 something है लेकिन actual में जहां पर trade हो रही है वहां पर 44.23 है और यह रहा पिछले volume इसका 24 hours में volume USDT liquidity fully diluted valuation market capitalization यहां पर यह रहा तो अगर हम इसकी market capitalization की बात करें OES की तो यह 11.17 bitcoin है अगर हम इसको coin market cap पर चेक करते हैं इसी liquidity को कि यह bitcoin का कितना है market cap तो bitcoin का market cap आप यहां पर देख सकते हैं यह भी billion में ही है यह अगर यहां पर देखें तो 11.17 लाग 10 लाग 10 लाग करोड 10 करोड अरब 10 अरब खरब यानि कि यह 5 खरब 54 अरब कर संथिंग है और इतना ही अगर हम देखें तो यहां पर आपको 11.17 BUSD और इसका market capitalization 11.17 BUSD करके है अब देखें और इसके information चेक कर लेते हैं कि भाई बायर सेलर के इस तरीके से trade कर रहे हैं live chart OES USDT का कहां पर चल रहा है तो यह OES USDT है यहां पर कोई भी doubt नहीं रहेगा OES USDT यह रहा OES USDT Uniswap B3 Polygon POS और यह G को टर्मिनल पर आपको देखने को मिल रहा है यहां पर देखें जिस यहां पर यह रहा कितना बाई सेल बाई सेल यह गाय बाई सेल बाई सेल कितना कर रहा है और बाई सेल के साथ यह Ethereum का प्राइस है USD प्राइस है OES का प्राइस है 20 20.2 2015 15.2 15.15 15 तो इस तरीके से यहां पर यह मिल रहा है transaction secure है यह सारी चीज़े और OES USDT price statics the current price of OES USDT of Uniswap B3 POS is 44.23 which is a 0% price increase in the past 24 hours पिछले 24 घंटे में यहां पर 0% का increase हुआ है 24 घंटे का trading volume declared to be 00 USDT पिछले 24 घंटे में यहां पर कोई भी transaction नहीं हुआ है कोई contract address यह रहा OES का और यहां पर बिद्ध फुली dilution value यहां पर यह रही 11.06 and liquidity pool of 0.00358 अब यह तो रहा पूरा terminal public API data यहां पर मिल जाएगा यहां पर आप इसके chart change करके देख सकते हैं जैसे हम अगर देखे हर minute में कितना trade हो रहा है वह भी यहां से चेक किया जा सकता है एक घंटे का chart मैंने लगाया यहां पर यह buying selling की कितनी process चल रही है वह भी check कर सकते हैं daily chart भी यहां से कर सकते हैं किस दिन trade हुआ किस दिन नहीं वह यहां से चेक कर सकते हैं और अगर हम देखें तो इसको एक minute में भी कर सकते हैं एक minute में करके हमें और ज्यादा इसमें detail में चीज़े देखने को मिल जाएंगी अब इस chart को यहां से line chart भी convert कर सकते हैं देखिए रहा line chart तो बन कोईन के 15 मिट के chart पर किस तरीके से line chart चलता है यह भी हम check कर सकते हैं जी को terminal के थूप अब जी को terminal एक ऐसा terminal है जिस पर आप internationally किसी भी coin को track कर सकते हैं not only oes या one coin इसको आप English Spanish किसी language में check कर सकते हैं chart हमने यहां पर देखिए candlestick लगा देते हैं क्योंकि यही सबसे ज्यादा use होता है तो चलिए फिलाल आज हमने देखा कि coin market cap के अतिरिक आप oes को किस terminal पर check कर सकते हैं तो यहां इस website को directly open करके oes usdt यहां पर लिखेंगे और इस पर आप बहुत सारी चीज़ें जैसे की watch list है tax पूरा crypto से related जितना भी platform है आप सभी यहां पर check कर सकते हैं सारी information ले सकते हैं बड़ा platform है जिस तरीके से coin market cap है ठीक वैसे ही यहां पर आप liquidity pool uniswap सब कुछ यहां पर देखने को मिल जाएगा सारी चीज़े यहां पर verify हो जाएंगी इसके बाद कोई doubt मुझे नहीं लगता की oes की trading से related oes की listing से related या oes से related किसी का कोई बचेगा तो फिलाल यहां पर आपको यह बड़ी exchange भी देखने को मिल रही हूं जैसे डीके एक्स चैन सौनबर्ड यह सब आई ओटेक्स बिट टॉरेंट बिट कूप चैन candles emerald और से सारी चीज़े यहां पर चेक कर सकते हैं चेक करते हैं इसी liquidity को कि यह bitcoin का कितना है मार्केट कैप तो bitcoin का मार्केट कैप आप यहां पर देख सकते हैं यह भी बिलियनों में ही है यह अगर यहां पर देखें तो यहां पर आपको 11.17 BUSD और इसका मार्केट कैपलाइज़ेशन 11.17 BUSD करके हैं आप देखें और इसकी information चेक कर लेते हैं कि बायर सेलर किस तरीके से ट्रेड कर रहे हैं लाइव चार्ट OES USDT का कहां पर चल रहा है तो यह OES USDT है यहां पर कोई भी डाउट नहीं रहेगा OES USDT यह रहा OES USDT Uniswap B3 Polygon POS और यह जी को टर्मिनल पर आपको देखने को मिल रहा है यहां पर देखें यहां पर यह रहा कितना यह रहा है और यह इस तरीके से यहां पर यह मिल रहा है यह सारी चीज़े और OES USDT price statics the current price of OES USDT of Uniswap B3 POS is 44.23 विच इस जीरो परसेंट प्राइस इंक्रीज ना पास्ट 24 अर्स पिछले 24 घंटे में यहां पर जीरो परसेंट का इंक्रीज हुआ है कोई contract address यह रहा OES का और यहां पर with the fully dilution value यहां पर यह रही 11.06 and liquidity pool of 0.00358 अब यह तो रहा पूरा terminal public API data यहां पर मिल जाएगा यहां पर आप इसके चार्ट चेंज करके देख सकते हैं जैसे हम अगर देखें हर मिनट में कितना trade हो रहा है एक घंटे का chart मैंने लगाया यहां पर यह buying selling की कितनी process चल रही है वह भी चेक कर सकते हैं daily chart भी यहां से कर सकते हैं किस दिन trade होग किस दिन नहीं वह यहां से चेक कर सकते हैं और अगर हम देखें तो इसको एक मिनट में भी कर सकते हैं एक मिनट में करके हमें और ज्यादा इसमें detail में चीज़े देखने को मिल जाएगी अब इस चार्ट को यहां से line chart भी convert कर सकते हैं देखिए रहा line chart तो बन कोईन के 15 मिट के चार्ट पर किस तरीके से line chart चलता है यह भी हम चेक कर सकते हैं जी को टर्मिनल के थूप अब जी को टर्मिनल एक ऐसा टर्मिनल है जिस पर आप internationally किसी भी coin को track कर सकते हैं not only OES या one coin इसको आप English Spanish किसी भी language में चेक कर सकते हैं चार्ट हमने यहां पर देखिए candlestick लगा देते हैं क्योंकि यही सबसे जादा यूज होता है तो चलिए फिलाल आज हमने देखा कि coin market cap के अर्तिरिक आप OES को किस टर्मिनल पर चेक कर सकते हैं तो यहां पर हमने देखा gco terminal g-e-c-k-o-t-e-r-m-i-n-l.com इसकी spelling है अगर इसको आप अपने आप verify करना चाहते हैं तो भी इस website को directly open करके OES USDT यहां पर लिखेंगे और इस पर आप बहुत सारी चीज़ें जैसे की watch list है tax पूरा crypto से related जितने भी platform है आप सभी यहां पर चेक कर सकते हैं सारी information ले सकते हैं बड़ा platform है जिस तरीके से coin market cap है ठीक वैसे ही यहां पर लिक्विडिटी पूल Uniswap सब कुछ यहां पर देखने को मिल जाएगा सारी चीज़ें यहां पर verify हो जाएंगी इसके बाद कोई doubt मुझे ने लगता की OES की trading से related OES की listing से related या OES से related किसी का कोई बचेगा तो फिलाल यहां पर आपको यह बड़ी exchange भी देखने को मिल रही हूं जैसे यहां पर चेक कर सकते हैं तो फिलाल आच के वीडियो को यहीं पर वाइन अप करते हैं और मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए कि वोचिंग एसे गईड़